Welcome to another video. तो ये जीएस सीरीज का अगला पार्ट है, तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं। तो हमारा है भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद की स्थापना 23 मई उन्नीस सौ उनतीस को दिल्ली में की गई थी। रबी फसल जो है उसकी बुआई कब शुरू की जाती है? तो अक्टूबर के नौ, नौ अक्टूबर से नवंबर के बीच में रबी फसल की बुआई की जाती है। रबी फसल की कटाई जो है मार्च और अप्रैल में होती है। खरीफ फसल की बुआई होती है जून और जुलाई में, और खरीफ फसल की कटाई जो होती है नवंबर और दिसंबर में। तो प्रमुख रबी फसलें बहुत इंपॉर्टेंट है, गेहूं, चना, जौ, मटर, सरसों, मसूर, आलू, ये सब कौन से रबी फसलें हैं। प्रमुख खरीफ फसलें धान, गन्ना, तिलहन, ज्वार, बाजरा, मक्का, अरहर। प्रमुख नकदी फसल गन्ना, कपास, जूट, तंबाकू और तिलहन है। भारत में हरित क्रांति का जनक माना जाता है एम एस स्वामीनाथन को। भारत में हरित क्रांति की शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ सड़सठ से उन्नीस सौ अड़सठ के बीच में। विश्व में हरित क्रांति का जनक माना जाता है नॉर्मन ई बोरलॉग को, जो अमेरिका के रहने वाले थे। हरित क्रांति में प्रयुक्त मुख्य पादप फसल कौन सी थी? मैक्सिकन प्रजाति का गेहूं। हरियाली योजना संबंधित है जल प्रबंधन से, तो हरियाली योजना लेकिन किससे संबंधित है? ये हरियाली से, खेती से नहीं है, ये जल प्रबंधन से है। सबसे पुराना तेल भंडार कहाँ है? डिगबोई, आसाम में है। भारत में सर्वप्रथम तेल शोधन परिष्करण संयंत्र स्थापित हुआ था डिगबोई 1901 में असम में। देश का पहला लौह इस्पात कारखाना स्थापित किया गया था अठारह सौ चौहत्तर में कुल्टी, बंगाल में। Tata iron and steel company TISCO की स्थापना हुई थी 1907 में झारखंड के जमशेदपुर साकची में जमशेदजी टाटा द्वारा। बोकारो इस्पात संयंत्र की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ चौंसठ में सोवियत संघ के सहयोग से झारखंड में। दुर्गापुर इस्पात संयंत्र की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ छप्पन में ब्रिटेन के सहयोग से वर्तमान में पश्चिम बंगाल में। राउरकेला इस्पात संयंत्र की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ उनसठ में जर्मनी के सहयोग से उड़ीसा में। भिलाई इस्पात संयंत्र की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ पचपन में सोवियत संघ के सहयोग से छत्तीसगढ़ में। स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया की स्थापना हुई चौबीस जनवरी उन्नीस सौ तिहत्तर को। भद्रावती लौह इस्पात कारखाना ये है कर्नाटक में। सूती वस्त्र की पहली मिल की स्थापना हुई थी अठारह सौ अठारह में कोलकाता के फोर्ट ग्लास्टर में। सूती वस्त्रों की राजधानी कहलाता है मुंबई। उत्तर भारत का मैनचेस्टर कहलाता है कानपुर। दक्षिण भारत का मैनचेस्टर कहलाता है कोयम्बटूर। भारत का बोस्टन कहलाता है अहमदाबाद। सोने को रेशा कहा जाता है, सोने का रेशा कहा जाता है जूट को। भारत का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय पार्क उत्तराखंड में है। जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना 1936 में, पुराना नाम हेली नेशनल पार्क था। भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान हेमी, हेमिस राष्ट्रीय उद्यान लद्दाख में है। टाइगर स्टेट कहा जाता है मध्य प्रदेश को। भारत का सबसे बड़ा बाघ अभ्यारण्य है नागार्जुन सागर श्रीशैलम आंध्र प्रदेश में। टाइगर मैन ऑफ इंडिया कहा जाता है कैलाश सांखला को। बर्ड मैन ऑफ इंडिया कहा जाता है सलीम अली को। सलीम अली राष्ट्रीय उद्यान है श्रीनगर में। ताडोबा बाघ आरक्षित क्षेत्र है महाराष्ट्र में।
शिवालिक हाथी आरक्षित क्षेत्र उत्तराखंड में। रणथंभौर चीता स्थल शरण स्थल है राजस्थान में। वेदांत पक्षी अभयारण्य तमिलनाडु में। राजीव गांधी राष्ट्रीय उद्यान नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान स्थित है कर्नाटक में। भारतीय वन्य जीव संस्थान है देहरादून में। भारतीय वन अनुसंधान संस्थान है देहरादून में। Forest survey of India Dehradun में। जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान है मध्य प्रदेश में। राष्ट्रीय प्राणी उद्यान है नई दिल्ली में। नेशनल वुड फॉसिल्स पार्क स्थित है जैसलमेर राजस्थान में। सबसे अधिक राष्ट्रीय उद्यान वाला राज्य मध्य प्रदेश। भारत का प्रथम तितली उद्यान है बनरघट्टा जैविकी उद्यान बेंगलोर में। रणथंभौर वन्य प्राणी अभ्यारण्य प्रसिद्ध है टाइगर के लिए। एक सींग वाला गैंडा के लिए प्रसिद्ध है काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान जो आसाम में है। देश का सबसे बड़ा बंदरगाह मुंबई में है। भारत का सबसे बड़ा कृत्रिम तथा आधुनिक बंदरगाह न्हावा शेवा, अन्य नाम जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह मुंबई। भारत का सबसे गहरा बंदरगाह एवं सर्वश्रेष्ठ प्राकृतिक बंदरगाह विशाखापट्टनम। गुजरात स्थित है, गुजरात स्थित कांडला है ज्वारी बंदरगाह। भारत का सबसे प्राचीन बंदरगाह चेन्नई। गुजरात का दाहेज है रसायन बंदरगाह। भारत की सबसे बड़ी जनजाति है भील। भील संबंध है प्रोटो ऑस्ट्रेलाइट प्रजाति से। भारत की दूसरी बड़ी जनजाति है गोंड। टोडा जनजाति का मूल निवास स्थान नीलगिरी की पहाड़ियाँ तमिलनाडु में। बहुपति विवाह तथा प्रचलित है टोडा जनजातियों में। द्रविड़न प्रजाति संकेतित है दक्षिण भारत में। दिवाली का शोक के शोक पर्व के रूप में मनाती है उत्तराखंड उत्तर प्रदेश की थारू जनजाति। संथाल निवासी है पूर्वी भारत, बिहार, बंगाल, त्रिपुरा, झारखंड, उड़ीसा की। संथालों में विवाह को कहा जाता है बुपला। गद्दी जनजाति रहती है हिमाचल प्रदेश में। बोडो जनजाति निवासी निवासी करती है पूर्व की गारो पहाड़ियों में। सहारिया जनजाति पाई जाती है राजस्थान के बारह जिले में। भारत की सबसे आद्य जनजाति जारवा है। जारवा पाई जाती है अंडमान निकोबार में। गारो जनजाति पाई जाती है मेघालय, असम और मिजोरम राज्यों में। सरहुल त्यौहार मनाया जाता है झारखंड के उरांव, मुंडा और जनजातियों द्वारा। लेप्चा जनजाति पाई जाती है सिक्किम में। ऋतु प्रवास किया करते हैं भूटिया लोग। मोपला जनजाति कहाँ पाई जाती है? मालाबार पहाड़ियों, केरल में। गुज्जर जनजाति निवासी जम्मू कश्मीर और हिमाचल प्रदेश के। बायोटेक पार्क अवस्थित है लखनऊ में। चंदन का वृक्ष मिलता है कर्नाटक राज्य में। फूलों की घाटी चमोली स्थित है उत्तराखंड में। मकराना संगमरमर की खान है राजस्थान में। क्वार्ट्ज बनता है सिलिकॉन ऑक्साइड से। भारी जल तैयार किया जाता है ट्राम्बे में। सर्किक रेखा स्थित है कच्छ के रन में। सर्वाधिक हिरण पाया जाता है भारत में। अरुणाचल प्रदेश का पूर्व नाम नेफा। मीटियोरोलॉजी अध्ययन है मौसम का। चाय उगाई जाती है अत्यधिक ठंडे प्रदेशों में। घाटशिला प्रसिद्ध है तांबा के लिए।
बेलाडीला लौह अयस्क खान है छत्तीसगढ़ में। पृथ्वी पर घने वन मिलते हैं भूमध्य रेखा पर। केसर उत्पादक एकमात्र राज्य जम्मू और कश्मीर। मेरी कल्चर है समुद्र जीवों की खेती। उर्वरक उत्पादन केंद्र अलवाया है केरल में। मॉन्ट्रियल संलेख संबंध ओजोन अवक्षय से। गोखुर झील का निर्माण नदी के अपरदन से। कोक का नियम किससे होता है? कोयला से। भारत में उष्णकटिबंधीय शुष्क सदाबहार वन मिलता है तमिलनाडु के तटीय भाग में। पूर्व का स्कॉटलैंड कहलाता है मेघालय। बिहार स्थित है सबसे लंबा नदी पुल महात्मा गांधी सेतु की लंबाई पाँच दशमलव पाँच सात किलोमीटर। गोंडवाना कोयला क्षेत्र मध्य प्रदेश में। मैनग्रोव वनस्पति पाई जाती है सुंदरवन में। दंडकारण्य पठार स्थित है उड़ीसा में, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र एवं आंध्र प्रदेश में। तिरुपति अवस्थित है शेषाचलम पहाड़ी में। नेतरहाट स्थित झारखंड के लातेहार जिला में। तलचर प्रसिद्ध है कोयला खनिज के लिए। सबरीमाला स्थित है केरल में। समुद्री उत्पादनों का सबसे बड़ा उत्पादक, समुद्री उत्पादों का सबसे बड़ा उत्पादक केरल है। कपास उत्पादन में अग्रणी राज्य महाराष्ट्र। इलायची काजू का बड़ा उत्पादक राज्य केरल। लाल मिर्च का बड़ा उत्पादक आंध्र प्रदेश। भारत की प्रमुख खाद्य फसल क्या है? चावल। सबसे अधिक कहवा होता है कर्नाटक में। चावल का कटोरा कहा जाता है छत्तीसगढ़ को। पृथ्वी पर वस्तु का भार सर्वाधिक है ध्रुवों पर। भारत का सबसे महंगा शहर मुंबई है। Thanks for watching, मिलते हैं अगले वीडियो में।